हमारा तीसरा लेक्चर है ट्रैकोमा अ डिजीज़। हम इस बीमारी कुकरे को डिफाइन करना चाहते हैं, जिसे अंग्रेज़ी में ट्रैकोमा कहा जाता है। इसका पर्सपेक्टिव देना चाहते हैं कि ये किस तरह फैलती है, किस क्या होती है, उससे क्या कॉम्प्लिकेशंस आंखों में होती हैं। लेक्चर को डिस्कस करने से पहले मेरा ख्याल है कि ये क्वेश्चनर आपके सामने आ चुका होगा और आप इसको सॉल्व कर चुके होंगे। यही सवाल आपको लेक्चर के बाद भी फिल करने पड़ेंगे। हम देखना चाहते हैं कि हम कितने इफेक्टिव रहे आप तक ये मैसेजेस पहुंचाने में। ट्रैकोमा और लिड्स में डिस्टर्बेंस डिस्कस करने से पहले हम जानना चाहते हैं कि आम इंसानी आंख नॉर्मल कैसे, इसकी साख्त कैसी होती है, नॉर्मल पलकें इंसान की कैसी होती हैं। तो इस तस्वीर में नज़र आ रहा है अपर आईलिड और लोअर आईलिड, इसके साथ साथ आपको लैशेज नज़र आ रही हैं। ये नॉर्मल आई लैशेज हैं जो ऊपर वाली लैशेज डाउन और आउट, नीचे और बाहर की तरफ जाती हैं, और नीचे वाले पलकें अप और आउट, थोड़ी ऊपर उठती हैं और बाहर की तरफ जाती हैं। इनमें से कोई भी पलक आंख के अंदर टच नहीं कर रही है, कॉर्निया पर टच नहीं कर रही है। ये एक हेल्दी नॉर्मल आई है। अगर हम इसका क्रॉस सेक्शन यानी कि कट सेक्शन करें, थोड़ा सा समझना पड़ेगा, मैं कोशिश करूंगा कि स्लो जाऊं ताकि आप समझ सकें। ये हमारी नॉर्मल आंख का कट सेक्शन है, हमने यहां से कट किया है आंख को, तो ये देखने में आ रहा है कि ये बाहर का हिस्सा है जो नॉर्मल स्किन है, जैसे ये स्किन है ऐसे ही ये बाहर की स्किन है, और ये आंख के पलक की अंदर की साख्त है। ये जो ब्राउन हिस्सा नजर आ रहा है रेक्टेंगल शक्ल में, ये आंख के वो मसल्स हैं, वो पट्टे हैं जो आंख को बंद करने में और खोलने में मदद देते हैं। इसके पीछे ये आंख का स्केलेटन है जो आंख को एक सरफेस प्रोवाइड करता है, इसकी शक्ल साख्त देता है। स्केलेटन है आंख का, इसे टार्सल प्लेट कहा जाता है। और बिल्कुल आखिर में आपको ये पर्पल कलर दिख रहा है और यहाँ पे आके ये ब्लू कलर बन जाता है। तो ये चार हिस्से, चार लेयर्स होती हैं आईलिड की। इसमें स्किन, दूसरा मसल होता है, तीसरा टार्सल प्लेट यानी स्केलेटन होता है, और चौथा ये कंजक्टिवा कहलाता है। ये झिल्ली है, म्यूकस मेम्ब्रेन की कवरिंग है जो आंख को प्रोटेक्ट करती है। ये पलकों को भी प्रोटेक्ट करती है जो पर्पल रंग में शो हो रही है। इसी तरह ब्लू रंग में वो हिस्सा शो हो रहा है जो आंख के बॉल, आई बॉल को प्रोटेक्ट कर रहा है। यही हिस्सा अपर लिड में भी मौजूद है और लोअर लिड में मौजूद है। इसको देखने के लिए हम पलक को पलटते हैं, जैसे नीचे वाले पलक को उठा नीचे गिराया हुआ है तो हमें ये जो हिस्सा नजर आ रहा है इसे कंजक्टिवा कहा जाता है। ये एक झिल्ली होती है जो प्रोटेक्शन के लिए काम देती है।
अब हम समझते हैं कि अगला स्टेप क्या है। जो बीमारी है ट्रैकोमा, ये एक इन्फेक्शस बीमारी है। जरासीम है जिसे क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस कहते हैं। ये एक किस्म का बैक्टीरिया है, एक जरसूमा है। ये हमारी इंसान में बेशुमार बीमारियां फैलाता है। इसकी बहुत सी किस्में हैं, समझने के लिए कह रहा हूँ। इसके बहुत से कबीले हैं, ख़ानदान हैं। तो ख़ास ए, बी और सी कबीला जो है, ख़ानदान जो है, वो हमारी आंख में क्लेमाइडिया कंजक्टिवाइटिस करवाता है, जो आगे जाके ट्रैकोमा और ट्रैकोमा की कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। डी से लेकर के तक जो कबाइल हैं इसके, वो जेनिटल इन्फेक्शंस करवाते हैं और L one two L three जो कबीले हैं वो लिम्फ नोड्स के अंदर प्रॉब्लम्स करवाते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक जो है वो सिर्फ ए और सी तक महदूद रहेगा। ये वो जरासीम है जो इंसानी सेल में दाखिल हो जाता है और इंसानी सेल में रहते हुए अपनी पॉपुलेशन बढ़ाता है। ये इसको अंग्रेज़ी में मेडिकल टर्मिनोलॉजी में कहा जाता है इंट्रासेलुलर ऑब्लिगेट पैरासाइट। ये इंसानी सेल के बाहर ज़िंदा नहीं रह सकता, इंसानी सेल में घुस के उसमें छुपने के बाद अपनी पॉपुलेशन बढ़ाता है और तमाम सेल्स को इन्फेक्ट कर देता है। अब अगर ये इन्फेक्शन है, जरासीम है, तो अगर किसी को हो जाए तो क्या अलामतें अलामात ज़ाहिर होती हैं, वो क्या सिम्टम्स हैं, मरीज़ को क्या महसूस होता है, इसके बारे में जिक्र करते हैं। बहुत ज़्यादा खारिश होने लगती है, आंखों से डिस्चार्ज यानी पानी बहना शुरू होता है, कचरा बहना शुरू होना शुरू हो जाता है, पलकें सूज जाती हैं, रोशनी चुभने लगती है और आंखों में दर्द होता है। हर अलामत को हम डिस्कस करेंगे जब हम साइंस पढ़ेंगे, जब पलकों को डिटेल में देखेंगे, डिजीज़ की स्टेजेस देखेंगे, तब मैं वहाँ डिफाइन करता हुआ चलूँगा आपको कि किस स्टेज में कौन सी सिम्टम्स आती हैं। अब ये जरासीम बीमारी जो है ये फैलने वाली बीमारी है। जब ये बीमारी फैलती है तो हमें ये जानना पड़ेगा कि वो कौन से ट्रांसमिशन फैक्टर्स हैं, वो कौन से ज़रिए हैं जिसके ज़रिए ये एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलता है। अगर हम किसी तरीके से इस ट्रांसमिशन चेन को ख़त्म कर दें, रोक दें, तो हम इस बीमारी को बढ़ने से रोक सकते हैं। तो जब भी ट्रांसमिशन की बात आती है तो हमें फाइव, जितने हमारे हाथ में उंगलियां हैं, पांच, पांच एफ याद रखने पड़ेंगे। ये फैलता है फ्लाइज, मक्खियों से, फिल्थ, गंदगी से, कचरे से, फेसेस, पखाने से, फिंगर्स, उंगलियों से और फोमाइट से, जरासीम से, हैंड जो रुमाल के अंदर और पिलो के अंदर होते हैं, इनसे फैलता है। ये फाइव एफ ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके ज़रिए ये जरासीम क्लेमाइडिया एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होता है और अगर ये कहीं नीचे गिर जाए तो वहाँ इसकी ज़िंदगी नहीं रहती। क्योंकि लाजिम है कि इसे किसी इंसानी सेल को इन्फेक्ट करना होता है तब ये ज़िंदगी बरकरार रख सकता है, इसके अलावा इसकी ज़िंदगी का वजूद मुमकिन नहीं है।
ये वो फैक्टर है, ये ख़ास स्लाइड दिखाने का मकसद ये है कि ये जरासीम, मिट्टी, फेसेस ये बच्चों में ज़्यादा कॉमन है, क्योंकि बच्चे मिट्टी से खेलते हैं और जहाँ गंदगी पाई जाती है, जहाँ पॉवर्टी होती है, गुर्बत होती है, जहाँ एजुकेशन लेवल कम होता है, वहाँ उन जगहों पे इनका फैलना ज़्यादा पाया गया है और वो उस इस ग्रुप के बच्चों में ये इन्फेक्शन फैलता है। आप तस्वीर में देख रहे हैं, इसके बैकग्राउंड में जो सूरत हाल वाज़ेह है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पे हाइजीनिक प्रैक्टिसेस अमल में नहीं आ रही। हाथ धोने का सही तरीके से, खाना रखने का और आसपास कोई वॉशरूम हमें नुमाया नज़र नहीं आ रहा। खाना भी नीचे पड़ा हुआ है, बच्चा भी नीचे है, हाथ इसके अटे हुए हैं मट्टी के साथ। अब जब ये बच्चे इन्फेक्ट होते हैं तो मदर जो है, माएँ जो हैं, बच्चों से बहुत ज़्यादा करीबी होती हैं। इसीलिए जो वल्नरेबल ग्रुप है वो वो कंप्राइज करता है बच्चों में और औरतों में, ख़वातीन के अंदर। और ये एक बार नहीं, ये क्योंकि ट्रांसमिट होता रहता है बार बार, तो मल्टीपल टाइम्स इन्फेक्ट करता है। एक इंसानी ज़िंदगी में कम से कम 800 से 900 दफ़ा इसकी साइकिल्स आती हैं, रिपीटेशन इन्फेक्शन की, तब जाके इसकी कॉम्प्लिकेशन बढ़ना शुरू हो जाती है। अब हमने नॉर्मल पलक देखी थी कि नॉर्मल जो पलकें थी वो बिल्कुल स्मूथ होती हैं। जब ये इन्फेक्शन होता है आंख के अंदर, तो हम अगर पलकें पलट के देखें तो यहाँ पे आपको जो नॉर्मल स्मूथ सरफेस है पलकों की वो नज़र नहीं आ रही, बल्कि यहाँ पे गोल गोल छोटे छोटे गट्ठे नज़र आ रहे हैं। ये गट्ठे कहलाते हैं फॉलिक्यूल्स। इस इन्फेक्शन की वजह से यहाँ पे वो जरासीम जमा हो गया है और उस जरासीम को लड़ने के लिए हमारी बॉडी की आर्मी, हमारे बॉडी के W B Cs, white blood cells जमा हो गए हैं और यहाँ पे एक चौकियाँ, चौकियों की तरह बन चुका है कि यहाँ पे जरासीम है और यहाँ पे लड़ाई होना शुरू हो गई है, इसीलिए ये फॉलिकल्स बनना शुरू हो गए हैं। तो ये पहला स्टेज है जिसमें इन्फेक्शन फैलता है और इस स्टेज के अंदर खारिश होना शुरू होती है और डिस्चार्ज यानी कि पानी आना शुरू हो जाता है, इसलिए लोग आंखों को मलना शुरू करते हैं और खारिश होती रहती है। और यही डिस्चार्ज अगर रहता है तो मक्खियों के ज़रिए और हाथ लगाने के ज़रिए ये दूसरी आंख में और दूसरे इंसान में मुंतकिल होता रहता है। जब ये इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और रिपीटेड साइकिल्स 500-600 मरतबा साइकिल्स हो चुकी होती हैं, तो इतनी बार होने की वजह से स्कारिंग हो जाती है। आपको नज़र आ रहा होगा ये वाइट लाइन बनना शुरू हो गई है पलकों के अंदर, कंजक्टिवा के अंदर। ये पलकों का पिछला हिस्सा है जो कंजक्टिवा दिखा रहा है, वो झिल्ली दिखा रहा है जो प्रोटेक्शन है, और बार बार इन्फेक्शन की वजह से स्कार टिश्यू बन गया है। ये सुकड़ना शुरू हो गई है पलकें। इस सुकड़ने की वजह से यहाँ पे ये लाइन, वाइट लाइन बन गई है। नॉर्मली जो कंजक्टिवा होता है ये स्मूथ सरफेस होती है, जब बार बार इन्फेक्शन होता है तो नॉर्मल आर्किटेक्चर, नॉर्मल जगह खराब हो जाती है और वो सुकड़ना शुरू हो जाती है। यही निशानी ये लाइन दिखा रही है आपको, इसे आल्ट्स लाइन कहा जाता है या स्कारिंग शो कर रही है। ये ट्रैकोमा का स्कारिंग स्टेज है।
स्कारिंग जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो जो आई लैशेज हमारी हैं, जिसको बाहर निकलना था, वो स्कारिंग की वजह से उनका जो डायरेक्शन है वो अंदर की तरफ होना शुरू हो जाता है। और अब ये आई लैशेज जो कि बाहर थी किसी वक्त में, अब कॉर्निया को या आंख के हिस्से को टच करना शुरू करती हैं और पलक झपकने के साथ साथ ये आई लैशेज आंख के बाहरी हिस्से को डैमेज करना शुरू कर देती हैं। तो छोटे छोटे अल्सर्स, यानी कि आंख की जो एपिथेलियम है, जो प्रोटेक्शन लेयर है, नॉर्मल लेयर जो होती है वो फटना शुरू होती है। आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते यहाँ पे अल्सर्स हो जाते हैं और फिर एंड स्टेज ये होता है कि ये अल्सर्स कॉर्नियल ओपेसिटी बन जाते हैं। बिल्कुल जो ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल क्लियर कॉर्निया था अब वो ओपेक हो जाता है, यानी वहां से लाइट भी पास नहीं कर सकती। और ये स्टेज ब्लाइंडनेस की स्टेज है, यहाँ पे अंधापन हो जाता है और ये पेशेंट ब्लाइंड हो जाता है। अब ये हमने जो बातें की आखिरी पांच मिनट में, उसे जल्दी रिकैप कर लेते हैं कि ये स्टेजेस हैं ट्रैकोमा के। पहला तो आप देख रहे हैं नॉर्मल है, दिस इज नॉर्मल कंजक्टिवा, ये टार्सल प्लेट का कंजक्टिवा है, नॉर्मल बिल्कुल साफ स्मूथ शाइनी स्किन है। इन्फेक्शन होने की वजह से जब माइल्ड इन्फेक्शन होता है हल्का, तो छोटे छोटे गोल दायरे फॉलिकल्स बनना शुरू हो गए हैं, this is the follicular stage. इसके बाद इंटेंस इन्फ्लेमेशन होता है, एक वक्त आता है कि स्कारिंग होना शुरू हो जाती है। स्कारिंग के बाद जो पलकें हैं वो मुड़ जाती हैं, इसे ट्राइकियासिस कहा जाता है। जो नॉर्मल आई लैशेज हैं वो मुड़ के जब टच करती हैं आंख के अंदरूनी हिस्से को तो ट्राइकियासिस कहा जाता है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा फोटोफोबिया, रोशनी चुभना शुरू हो जाती है और दर्द शुरू होता है, पेन यहाँ होना शुरू हो जाता है। फिर वक्त वो आता है कि आहिस्ता आहिस्ता कॉर्नियल ओपेसिटी, आंख का आगे का पर्दा जो है वो ओपेक होना शुरू हो जाता है और पेशेंट ब्लाइंडनेस में बढ़ जाता है। अब ये डिजीज थी जो कि इन्फेक्शन था। अगर हम इस इन्फेक्शन को रोक सकते हैं तो हम ब्लाइंडनेस को बचा सकते हैं, इसको प्रिवेंट किया जा सकता है। तो आज जो दुनिया भर में स्ट्रेटजी अपनाई जा रही है वो डब्ल्यू एच ओ के मुतारिफ करदा सेफ स्ट्रेटजी है। अगर हम इन चार components S A F N E पे अमल करें तो हम इस ट्रैकोमा को हरा सकते हैं। और ये विजन है हमारा कि हम पाकिस्तान को ट्रैकोमा फ्री करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसमें जो एस स्टेज आपका है यह है सर्जरी का स्टेज, कि जब आपकी आंखों की पलकें अंदर जा चुकी, ट्राइकियासिस यानी लैशेस जो है वो टच कर रही हैं कॉर्निया को, इंट्रोपियन यानी पलकें अंदर मुड़ चुकी हैं, तब हमें इसकी सर्जरी करनी है और उस सर्जरी के ज़रिए, ऑपरेशन के ज़रिए उन पलकों को हमें इस तरह डायरेक्शन बनानी है कि वो पलकें बाहर निकलें, आंख को मज़ीद डैमेज ना करें, टच ना करें। तो इस तरह हम इसके सर्जरी के ज़रिए आंख को ब्लाइंडनेस से बचा सकते हैं।
इसमें एक ए कंपोनेंट है। अच्छा, सर्जरी की जाती है जब स्कारिंग हो जाए, तो ये लेट ख़ास तौर पे ख़वातीन जो कि फोर्टीज़ के बाद होती हैं उनमें ज़्यादा हो जाता है, फोर्टीज़ फिफ्टीज़ सिक्सटीज़ में ये ख़वातीन पे ज़्यादा किया जाता है। जब रेशो चेक किया गया, क्योंकि ख़वातीन बच्चों के साथ ज़्यादा इफेक्ट होती हैं और वो आउटरीच फैसिलिटीज़ कम होती हैं, इसलिए ज़्यादा हमें फीमेल जेंडर ख़वातीन मिली जिनके जिनके अंदर सर्जरी की अशद ज़रूरत पड़ती है। लेकिन जो एक कंपोनेंट है एंटीबायोटिक्स, क्योंकि हम जिक्र कर चुके हैं ये जरासीम बैक्टीरिया है, इसलिए इसको लड़ने के लिए हमें एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत होती है। और वो एंटीबायोटिक्स हमारे पास दो किस्म की होती हैं, या तो हमारे पास एजिथ्रोमाइसिन है या हमारे पास इरिथ्रोमाइसिन ग्रुप है। ये दो ग्रुप ऐसे हैं जो कि इन जरासीम को लड़ने में कारामद इस्तेमाल होता है, क्योंकि इनकी जो सेल मेम्ब्रेन है उसमें murein, they are gram negative bacteria, ये ख़ास किस्म की, क्योंकि मेरे वीडियो डॉक्टर्स और paramedic स्टाफ भी देख रहा है, सो ये बात उनके लिए है कि they comprises of gram, they are the group of gram negative bacteria, तो उनकी, लेकिन इनकी सेल वॉल के अंदर म्यूरिन कंपोनेंट बहुत कम है, तो जो सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर्स इस पर काम नहीं करती हैं। हमें प्रोटीन सिंथेसिस को रोकना है, सो जो एंटीबायोटिक्स प्रोटीन सिंथेसिस को रोक पाती हैं वो हमारे पास एजिथ्रोमाइसिन ग्रुप है और इथ्रोमाइसिन ग्रुप है, तो वो एंटीबायोटिक इस पर अमल असरअंदाज करती हैं। वंस डोज देके हम इसको ज़िंदगी भर के लिए इस इन्फेक्शन को रोक सकते हैं। S for surgery, A for antibiotics. अब आता है वो कंपोनेंट जो कि हम अगर सही तरीके से इख्तियार कर लें तो हम इस बीमारी को अपनी नस्लों तक खैर बात कह सकते हैं और हमें ये असरअंदाज नहीं करेगी। उस पर बहुत ज़रूरत है आगाही की और कम्युनिटी सर्विसेज की, जो कि है एफ एंड ई कंपोनेंट। क्योंकि ये मसला आँख में होता है, इसलिए अगर हम अपना फेस, आंखें साफ रखें तो हम डिस्चार्ज से भी बच सकते हैं, हम मक्खियों से भी बच सकते हैं और बार बार के कंजक्टिवाइटिस के साइकिल से भी बच सकते हैं। तो अगर हम सही तरीके से अगर अपने मुंह हाथ धोएं तो हम इस बीमारी को प्रिवेंट कर सकते हैं ताकि ये ट्रांसमिट ना हो। हम अपने आप को भी बचाएं इस बीमारी से और दूसरों को भी बचाएं इस बीमारी से। और अगर हम इन्वायरमेंटल चेंज लेके आ जाएं, अगर हमारे पास सही पानी की और वॉशरूम की फैसिलिटीज़ हो जाएं, तो जो फ्लाइस कंपोनेंट है, फीसेस कंपोनेंट है, उसके ज़रिए भी हम रोका जा सकता है। इन दो कंपोनेंट्स एफ और ई के ज़रिए हम ट्रांसमिशन की साइकिल को ब्रेक कर देते हैं, रोक देते हैं, और एस और ए कंपोनेंट से जो हमारे पास डिजीज्ड लोग हैं उनको हम बचाते हैं। ए से एंटीबायोटिक दे के उस जरासीम को ख़त्म कर देते हैं, एस से कॉम्प्लिकेशंस को हम रोक देते हैं। जैसे कि आपको पता है कि District Kamber Shahdadkot में ये मुहिम जारी है, जिसमें हमारे सफाई के चैंपियंस राजू और रानी बच्चों के स्कूलों में आके आपको हाथ धोने का तरीका, how to clean washrooms, अपने लेट्रीन्स, टॉयलेट्स कैसे साफ़ करने हैं और हाथ और मुंह कैसे धोने हैं वो सिखाते जा रहे हैं। तो ये हमारी एफ और ई कंपोनेंट जारी रहेगी ताकि इस डिजीज़ को हम लंबे अरसे तक अपनी कम्युनिटी से निकाल सकें, दूर कर सकें।
और ये अलग अलग पॉम्फलेट्स के ज़रिए, एनिमेशन के ज़रिए आपको याद दिलाते हैं हम कि हाथ कैसे धोने हैं, साबुन कैसे इस्तेमाल करना है, कितने मिनट तक हाथ साफ़ करने हैं, वॉशरूम को सफाई कैसे रखनी है और जो कचरा है वो डस्टबिन में फेंकना है ताकि मक्खियाँ आसपास ना आए और वो ट्रांसमिशन फैक्टर हमारा ख़त्म हो जाए, और पानी को कैसे साफ़ पीना है, ख़राब पानी इस्तेमाल नहीं करना है, ये सब इनके ज़रिए बताया जाता है। और हम ख़त्म इस इस कोर्स को एंड स्लाइड पे करेंगे कि हमारा ईमान भी है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। अगर हम अपनी सफाई का ख्याल रखेंगे तो हम इस न सिर्फ ट्रैकोमा बल्कि बेशुमार इन्फेक्शस डिजीज़ से बच सकेंगे और पाकिस्तान को अच्छा मुस्तकबिल दे सकेंगे। हमारे बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं जो हमारे फ्यूचर मुस्तकबिल की ज़मानत रखते हैं। तो आपके लिए मैसेज ज़रूरी है कि फेशियल क्लीननेस और इन्वायरमेंटल चेंज को प्लीज़ खुद भी अपनाएं और आगे लोगों तक पहुंचाएं। Thank you.